आगरा जन्पत की थाना डौकी चेतर के पुलिस चौकी बमरौली कटारा के अंदरगत कस्बा बमरौली कटारा के महला अटूला में उस समय हड़कम मच गया जब रोडवेज परिचाला के घर में से करीब 45 लाग के जेवरात एवं 80,000 रुपए चोर चोरी करके ले गए प्राप्त जानकारी के अनुसार थाना डौकी चेतर के अंदरगत कस्बा बमरौली कटारा के महला अटूला में उस समय हड़कम मच गया जब रोडवेज परिचाला के घर में चोरों ने लाखों के जेवरात और नगदी पार कर ली जानकारी के अनुसार कस्बा बमरौली कटारा निवासी हैमंत की पतनी सुभा करीब पांच बजे बातरूम के लिए जा रही थी तबी देखा कि दरवाजे एवं अलवारी खुली पड़ी है यह देख हैमंत की पतनी की चीख निकल गई और उसने पती को जगा कर बताया कि घर में चोरी हो गई है तबी हैमंत ने देखा कि अलमारी खुली पड़ी थी जिसमें से करीब चालिस तोला सोना दो किलो पांच सो ग्राम चांदी और असी हजार रुपे नगद गायब थे इसकी सूचना ततकाल हैमंत वा परिवारी जनों ने पुलिस को दे दी तो थाना अध्यक्ष शेर सिंग्वा चौकी इंचार्ज शिफ कुमार शर्मा में फोर्स के साथ मोगे पर पहुंच गए वही घटना सतल का मौएना कर आगे की कारवाही भी शुरू कर दी गई है रात को मैं गर्वर जोग करता हूं तो रात को करिए ग्यारे बजी अपने डूतिस से आया आके मैं फ्रैस हुआ फ्रैस हो नेकवार में खाना वान खाया तो लगवाग में बेटी की दूछे कमरें पर रही थी तो उसकी छुत्या पर देसलिए ऑमबर पुलिट तक कर रही में लगवाग एक बज़ी शोया था इक बज़ी सब मैं राथ को दो गया उसके बाद में हम लोग शोए तो राथ को क्रेवन तो मेरी बीबी लगबग पांच बजे उटी जब मेरी बीबी उठी जिस समय तो में तो कोई घठानी हुई थी तो उसे थोड़ा हुआ के घठानी होगी तो कितना सोना और कितनी चांदी होगा और करीमन धायती इन चांदी होगी और केस्ट क्या सकती होगी तो